आज प्रधान मंत्री जी तीन चरणों के बाद और बॉखला गए और इतने बॉखला गए कि पपा अपने ही संतानों के खिलाफ बोलने लगे बोलते हैं राहुल जी गौतम अदानी जी का और मुकेश अंबानी जी का नाम नहीं लेते चुनाव प्रचार में मैं आपको याद दिलादू प्रधान मंत्री जी तीन अप्रेल से अब तक राहुल कांधी जी एक सो तीन बार गौतम अदानी जी का नाम ले चुके हैं और तीस बार मुकेश अंबानी का नाम ले चुके हैं प्रधान मंत्री जी अपने इन लोगों से और तमाम अपने अध्योगिक घरानों के दोस्तों से 8200 करोड चंदा लिया इलेक्टरल बॉंड के माद्यम से गहर कानूनी था वो अब तो असमयधानिक करार कर दिया गया सुप्रीम कोड द्वारा कर दिया गया पैसा लेते वक्त तो आपको कुछ नहीं फरक पड़ा अब जब जब ज़रा सा चुनाव हारनेक की स् जब आप उनके नहीं हुए तो और किसी के तो नहीं हो सकता है प्रदान मंत्री जी यह जो आपने इलेक्टरल बॉंड्स का घपला किया था इसकी पूरी जांच होगी आप निश्चिन्त रहिए हम नाम सबका लेते हैं हमें किसी से कोई डर नहीं है हमें किसी की कोई चिनता नहीं है हमें चिंता है तो इस देश के उन तमाम लोगों की जिनके साथ अन्याय हुआ जिनके लिए हम नियाय का एक गोशना पत्र लेकर आए है नियाय पत्र लेकर आए हैं रही उनकी कुल संपत्ति 70 करोड हिंदुस्तानियों की संपत्ति के बराबर है सोचिया आपने किस तरह का देश पिसले 10 साल में बना दिया